ठीक है, वीडियो को फिर से जो है सेकंड पार्ट की वीडियो है, पार्ट वन बी से आपको जो है कंटिन्यू कर रहा हूँ। पार्ट वन बी के फिफ्टी मार्क्स का कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पे। ये वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए, पहली वाली वीडियो भी ज़रूर देख लीजिए। इंग्लिश के toss के टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स, ENGLISH Medium और URDU Medium का सेम syllabus है। एटीन क्वेश्चन देख लीजिए, why did Jean Valjean hesitate to steal the silverware at first. Four marks का एक क्वेश्चन है, टोटल फाइव लिखना है आपको, ट्वेंटी मार्क्स मिल जाएंगे। नाइनटीन क्वेश्चन देख लीजिए, how did the proud man and the poor man treat the poet. Twenty one, what did Bob become after going to the west. Twenty one, mention two advantages of computers. Twenty two, have you ever given alms to a beggar, how did you feel them. तो ये आपको पांच क्वेश्चंस लिखना है, अगर आप पांच में से एक भी छोड़ देंगे तो फोर मार्क्स मिस हो जाएंगे। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर bit क्या है, answer any two of the following questions in ten sentences each. Ten lines में आपको जो है दो क्वेश्चन करना है। यहाँ पे इंटरनल चॉइस दी गई है, टू टेन ज़ा ट्वेंटी मार्क्स, टू क्वेश्चन लिखना है, एक क्वेश्चन दस मार्क का है। ट्वेंटी थ्री में दो दिए गए हैं ए और बी, ट्वेंटी फोर में ए और बी दिए गए हैं, दोनों में से सिर्फ आपको एक करना है। ट्वेंटी थ्री में से एक करना है दस मार्क्स, ट्वेंटी फोर में से एक करना है दस मार्क्स, बीस मार्क्स आपको ये बिट में ही मिल जाएंगे। अब क्वेश्चन क्या है देख लीजिए, list some good manners of your choice, what is the impact of them on your life. आपको जो है आप गुड मैनर्स के बारे में क्या क्या है, रेस्पेक्ट, डिसिप्लिन, कैरेक्टर, बिहेवियर, उसके बारे में आपको लिखना है, उसका आपकी ज़िंदगी पे क्या असर पड़ा उसके बारे में आपको ओन से लिखना है। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन। ट्वेंटी थ्री में बी वाला क्या है देखिए, if you were given an opportunity to sell across the countries, अगर आपको एक मौका दिया जाए कि आप जो है कपड़े या कुछ भी सेल करें कंट्री के बाहर, कंट्री के अतराफ में, तो क्या आप सिंदाबाद के जैसा ट्रैवल करते हैं? अगर करते हैं तो क्यों, वाई, why not, अगर नहीं करते तो क्यों नहीं, उसके बारे में आपको आंसर लिखना है। ट्वेंटी फोर्थ वाला देख लीजिए, sketch the characters of Jimmy and Bob in the story after twenty years, why do you like why. जो जिम्मी और बॉब का जो कैरेक्टर था आफ्टर ट्वेंटी ईयर्स लेसन में, उनका आप क्यों पसंद करते हैं, अगर पसंद करते why, how do you like, कैसा आपको पसंद है, वाई, कहीं क्यों आप पसंद करते हैं, उसके बारे में आपको बताना है। ठीक है, उस ट्वेंटी फोर्थ वाला ये आप लिख सकते हैं, अगर ये नहीं याद है तो और दिया गया है, दोनों में से एक लिख सकते हैं। नेक्स्ट वाला क्या है, बी वाला ट्वेंटी फोर्थ का, how did the convict in the lesson caring for others become a man with good nature, तो ये भी आप लिख सकते हैं, लेसन में से दिया गया है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट बीट जो है क्रिएटिव एक्सप्रेशन है ट्वेंटी फिफ्थ का, यहाँ पे टेन मार्क्स दिए गए हैं, इसमें भी इंटरनल चॉइस है, देखिए दो ए, ट्वेंटी फिफ्थ में ए और बी दोनों में से आपको एक करना है टेन मार्क्स में। ट्वेंटी फिफ्थ में क्या दिया गया है देखिए, convert the following price piece of Sindbad autobiography into biography. ये ऑटोबायोग्राफी पैसेज टाइप दिया गया है, यहाँ पे आपको इसको बायोग्राफी में कन्वर्ट करना है। बायोग्राफी में कैसा कन्वर्ट करेंगे, नेम डालेंगे, फादर नेम डालेंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालेंगे, अचीवमेंट्स डालेंगे, अवार्ड्स डालेंगे, आ, उनकी डेथ कब हुई वो डालेंगे, उनके अवार्ड्स क्या है वो डालेंगे लास्ट में। ठीक है, ये आपको बायोग्राफी में करना है। बायोग्राफी एक सीवी टाइप आपको बनाना है, यहाँ पे ऑटोबायोग्राफी दी गई है, इसी में से आपको बनाना है। या नहीं तो आप ये नहीं कर सकते तो नीचे देखिए, at midnight Jean Valjean try to escape with silverware, unfortunately बदकिस्मती से जो है he was caught by the police, बदकिस्मती से उनको पुलिस ने पकड़ लिया था। अब जो है जीन वैलिजन के बीच में और जो है कन्विक्ट जो था Police, write a possible conversation between the police sergeant and Jean Valjean. दोनों के सर्जेंट और जीन वेलिजन के बीच में जो है कन्वर्जेशन, आपस में क्या बातचीत हुई, क्या डायलॉग राइटिंग है, वो आपको डायलॉग राइटिंग करना है। फर्स्ट नेम डाल के पर्सन का, सर्जन डाल के, फिर जीन वेलिजन डाल के दोनों की कम्युनिकेशन लिखना है आपको। Jean surgeon hi, Jean Valjean hi how are you, फिर उन्होंने बोलते हैं, ठीक है, दोनों की कम्युनिकेशन लिखना है आपको टेन मार्क्स में। ये बीट आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है, टोटल फिफ्टी मार्क्स आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट पार्ट सेकंड है, यहाँ पे पार्ट सेकंड थर्टी मार्क्स का आएगा, वोकेबलरी और ग्रामर सेक्शन आएगा। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है वोकेबलरी और ग्रामर सेक्शन, थर्टी मार्क्स आपको मिलेंगे। यहाँ पे अगर आप कोई भी बीट जल्दबाजी में जल्दी कर देंगे, जल्दबाजी में आप जो है रॉन्ग लिख देंगे तो अपने हाथों से आप मार्क्स खो बैठेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है जल्दबाजी करते हैं ग्रामर पार्ट में और अपने हाथों से मार्क्स गंवा देते हैं इंग्लिश में। उनके मम्मी पापा जब पूछे कि इंग्लिश में इतने मार्क्स क्यों आए, टीचर्स जब पूछे कि इतने मार्क्स कम आए, तो बोल देते हैं कि जो है कुछ मिस्टेक्स कर दिया मैं जल्दी जल्दी में आ कर दी, ठीक है। तो आपको मिस्टेक्स नहीं करना है, अच्छी तरीके से समझना है, टाइम पूरा लेना है समझने के लिए क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर करना है। अब यहाँ पे वोकेबलरी और ग्रामर पार्ट में ट्वेंटी सिक्स और थर्टी बीट क्या है वो देख लीजिए अच्छी तरीके से, एग्जाम सेंटर में, एग्जाम में अच्छी तरीके एग्जाम हॉल में रीड कर लीजिए। Read the following passage given below, five sentences in the passage are number from twenty to twenty six to thirty at the beginning. Each of this sentence has an error. Her sentence में जो है एक ना एक गलती है बोल रहा है, करेक्ट करो बोल रहा है उसको और फिर से लिखो बोल रहा है सेंटेंस को आंसर बुकलेट में। तो आप कैसा करेंगे, आप यहाँ पे देखिए एक पैसेज दिया गया है, there are many types of computers दिया गया है, उसके बाद दे डिफर विथ साइज। तो इससे पहले आपको ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे दिया गया है, तो टोटल फाइव मार्क्स मिलेंगे आपको, टोटल फाइव क्वेश्चंस आप फाइव इसके सही आंसर लिखना है, twenty six, twenty seven, two, three, four, five, five marks आपको मिल जाएंगे। फाइव सेंटेंसेस आपको करेक्ट करना है। तो कैसा करेंगे, आंसर बुकलेट में आपको लिखना है, पहले ट्वेंटी सिक्स आंसर बोल के लिखना है, आंसर बुकलेट में ट्वेंटी सिक्स आंसर बोल के लिख के आपको क्या करना है, देखिए क्वेश्चन पूरा लिखना है। दे डिफर विथ की जगह आपको अच्छी तरीके से देखना है कि कहाँ गलती हो रही है, पहले आप समझ जाइए। They differ with size, cost, computing power and use. There are many many types of computers, they differ in size, they differ with size, cost, computing power and use. तो यहाँ पे सेंटेंस का जो एरर है वो विथ की जगह है, विथ की जगह इन आना है। तो आपको आंसर बुकलेट में लिखना है ट्वेंटी सिक्स आंसर बोल के लिख के they differ in size, cost, computing power and use. ये आपको ट्वेंटी सिक्स का आंसर एक हो गया, ये लिख देना है कंप्लीट। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन का आंसर बोल के डालना है, इसमें क्या गलती है पहले पढ़ लेना है आपको। The most commonly is the personal computer, commonly की जगह कॉमन आना है, the most common is the personal computer, ये रॉन्ग है यहाँ पे, कॉमनली लॉन्ग रॉन्ग है, कॉमन आना है। तो आपको आंसर बुकलेट में लिखना है twenty seventh answer, the most common is the personal computer, ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। उसके बाद ट्वेंटी एट का आंसर बोल के डालिए, it is the most use in homes, use in homes, schools and offices, नहीं ये रॉन्ग हो गया sentence. It is mostly used in, it is mostly used हो रहा है घरों में, स्कूलों में, ऑफिसेस में, तो यूज की जगह पे यूज्ड आना है। तो आपको बुकलेट में कैसा लिखना है, 28 आंसर बोल के it is mostly used in homes, schools and offices. Next 29 वाला क्या है, देखिए आंसर लिखिए आंसर बुकलेट में, it is also known as and desktop computer, नहीं रॉन्ग हो गया sentence, it is also known as a as a desktop computer, an की जगह ए लिखना है आपको आंसर बुकलेट में, तो पूरा लिखिए it is also known as a desktop computer, an cut कर देना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट 30 वाला देख लेंगे, it has processing but storage units, monitor, audio output unit and keyboard. तो यहाँ पे देखिए एंड बट की जगह एंड आना है, it has processing and storage units, monitor, audio output unit and keyboard. तो बट की जगह आपको एंड लिखना बहुत जरूरी है, ये बात याद रख लीजिए। तो आपको आंसर बुकलेट में लिखना है 30 answer, it has processing and storage units, monitor, audio output unit and keyboard. तो ये पैसेज आपको एक बार लर्न कर लेना है, एक बार दिमाग में रीड कर लेना बहुत ज़रूरी है। एग्जाम हॉल में डायरेक्ट आपको समझ में नहीं आएगा कि आंसर क्या है, तो आपको अच्छी तरीके से रीड कर लेना है पैसेज को, क्या गलती है, ए की गलती है, एन की गलती है, इन की गलती है, दा की गलती है, विथ की गलती है, कौन से आर्टिकल्स की गलती है, कौन सा ग्रामर पार्ट की गलती है, कौन सा प्रोनाउन की गलती है, कौन सा नॉन की गलती है, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है यहाँ पे, कौन सा आर्टिकल आपको डालना है सेंटेंस में, कौन सा रॉन्ग सेंटेंस में, कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच आना बहुत ज़रूरी है, नॉन की मिस्टेक है या प्रोनाउन की मिस्टेक है या जो है कंजक्शन की मिस्टेक है, ये आपको पहचानना है, प्रीपोजिशन है या आर्टिकल है वो ज़रूर पहचानना है आपको। ये एरर बीट में 5 मार्क्स आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट बीट देख लेंगे, 31 से 35 की बीट 5 मार्क्स की है। Complete the passage choosing the right word from the given below it, each blank has number from choices A B C D, choose the correct answer from the choices A B C D in your answer booklet. 5 marks में आपको दिया गया है, एक पैसेज दिया गया है, वो आपको ऑप्शंस भी दिए गए थर्टी फर्स्ट वाला। यहाँ पे Shakuntala Devi was born on fourth November 1929, she dash born in dash orthodox Brahmin family. 31 से पहले आपको क्या लिखना है, यहाँ पे चार ऑप्शन है, वॉज लिखना है, इज लिखना है, वे लिखना है, आर लिखना है। Shakuntala Devi was born on fourth November 1929, she was born in an orthodox family. 32 वाला क्या है, a, the and that, an is the right answer. तो यहाँ पे आपको लिखना है आंसर शीट में, आप 31 आंसर वॉज बोल के डाल के लिख सकते हैं, 32 आंसर एन बोल के डाल सकते हैं, लिख सकते हैं, 33 वाला बीन बोल के डाल सकते हैं, 34 वाला आंसर जो है एज बोल के डाल सकते हैं, थर्टी फिफ्थ वाला स्टिल बोल के आप आंसर बोल के डाल के लिख दे सकते हैं। पूरा लिखने की जरूरत नहीं है पैसेज, आंसर बोल के डाल के आप जो आंसर है उसमें से ये चारों में से सही आंसर आप लिख दे सकते हैं। उसके बाद 36 से 43 की बीट देख लेंगे। Read the following passage and fill the blanks choosing the correct words given in the bracket, write the answers in your answer booklet. Five mark, eight marks में दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ईजी बीट है, लेकिन 8 मार्क्स में दिया गया है। यहाँ पे एक पैसेज दिया गया है, देखिए dash you may go in, तो आपको दोनों में से यहीं पे दिया गया आंसर, यहाँ दोनों में से आपको कौन सा आंसर लिखना है। Now You may go in बोल के आता है, नो बोल के नहीं आता है स्टार्टिंग का वर्ड, नाउ बोल के आता है, तो एन ओ डब्ल्यू लिखना है आपको। Now you may go in peace, peace, peace बोले तो टुकड़े को बोलते, पीस बोले तो खामोशी को बोलते, तो you may go in. Thirty seven वाला कौन सा सही है, दोनों में से पीस सही है, यही लिखना है आपको। Next throw, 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 throw बोले तो फेंकना, थ्रो मतलब उसकी तरफ से। Come again you need not to come throw, उसके तरफ से आप नहीं जा सकते, तो throw is the right answer. You can always come in and go out, but नहीं आ सकता, and is the right answer. In front of door, by the front of door. उसके बाद लुक्ड, लॉक्ड, लुक्ड बोले तो देखना, लॉक्ड बोले तो बंद करना, तो locked is the right answer. तो आपको पैसेज पढ़ लेना है, आपको आंसर इसी में से लिख लेना है। प्रॉमिस, प्रमोटेड, प्रमोटेड मतलब फेल हो जाना, प्रॉमिस मतलब कोई चीज़ निभाना, तो promise is the right answer. Proud, honest, proud मतलब घमंड करना, हॉनेस्ट मतलब ईमानदार मैन, तो ईमानदार यहाँ पे, ठीक है। Will you fulfil this promise, this, this T H I S आना है, दिस प्रॉमिस, ठीक है। तो ये आपको करना है, बहुत ईजी है, एट मार्क्स आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर से फोर्टी एट का क्वेश्चन देख लेंगे। Rewrite the following sentences as directed, five marks में आपको लिखना है, बहुत ईजी है, लेकिन काफी स्टूडेंट्स में भी परेशान हो जाते हैं। यहाँ पे देखिए आपको पहले क्वेश्चन दिया गया है, फिर आंसर आपको यहाँ से स्टार्ट करो बोला, दस देके आंसर स्टार्ट करो बोला, तो कैसा करेंगे फाइव मार्क्स में, it produces the resulting output information change into interrogative. Interrogative में कैसा चेंज करेंगे, दस दे दिया गया है, दस आपको आंसर शीट में लिखना है, आंसर बुकलेट में फोर्टी फोर आंसर बोल के यहाँ पे डालिए, फोर्टी फोर आंसर, देखिए यहाँ पे डाल दीजिए, आंसर बोल के डाल दीजिए, ठीक है, आंसर बोल के आपको यहाँ पे लिखना है, आंसर बोल के डाल के लिखिए, आंसर बोल के डाल के दस आपको लिख देना है, दस it produces the resulting output information बोल के आपको क्वेश्चन मार्क करना है। फिर it resembles a thin briefcase, what बोल के आपको पहले से दे दिया, तो व्हाट लिख के आंसर में what does it resemble question mark डाल दिए, व्हाट डज इट रिसेंबल, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे और एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए, टोटल फाइव है। I completed my work, I went to bed, continue combining using after, दोनों के बीच में आफ्टर डालना है। After I had completed my work I went to bed, ठीक है। तो ये आपको कंप्लीट करना है आंसर आफ्टर यहाँ पे पहले से है, आपको एग्जाम में बुकलेट में जो है ये जरूर लिखना है, after I had completed my work I went to bed, ठीक है। Next one, my mother looked the door she went, combine using before, my mother had locked the door before she went out, तो यहाँ पे आपको ऐसा करना है, my mother had locked the door before लिख के she went, she went out, ठीक है। फोर्टी एट का आंसर यहाँ से लिखना है आपको, if you had, if you had work hard, if you had work hard you will not have failed, ठीक है, ये आपको लिखना है। If you had work hard, अगर आप ज़्यादा मेहनत करते थे तो आप बिल्कुल फेल नहीं होते, विल यू नॉट हैव, ठीक है। If you had work hard you will not have failed, तो ये आपको बना के इसमें से लिखना है। नेक्स्ट फोर्टी नाइन से फोर्टी फिफ्टी फाइव बिट देख लेंगे। Complete the following passage with right form of the word, सही फॉर्म ऑफ वर्ड में लिखना है, गिवन इन द ब्रैकेट में ही दिया गया है वही लिखना है आपको। Write the answer in your own answer booklet, seven marks में दिया गया है, बहुत ईजी बीट है। Money is the most basically की जगह बेसिक लिखना है, जहां पे भी डबल एल वाई आ रहा है वहां पे आपको शॉर्ट फॉर्म लिखना है, जहां पे शॉर्ट फॉर्म आया वहां पे डबल एल वाई लगाना है। आप देख लेंगे money is the most basic बेसिकली की जगह basic requirement of the life. We can never compare the importance of money. Important की जगह इंपॉर्टेंस लगाना है, सी ई लगाना है इंपॉर्टेंट की जगह, टी की जगह सी ई लगाना है। Importance of money with that of love, both are high की जगह एल वाई लगाओ बोला मैं अभी, अभी बोला मैं आपको। Both are highly required for the healthy life but they have their own significant. T की जगह जहां पे भी इंपॉर्टेंट टी आता है लास्ट में सिग्निफिकेंट, वहां पे सिग्निफिकेंस सी ई लगाना है। But they have their significance separately. We cannot rank the both of both on the same scale. Two की जगह बोथ लिखना है आपको, वन की जगह जो है सिंगल लिखना है, both on the same scale. We need money for essential, essentially की जगह डबल एल वाई निकाल के essential things like buying food, buy की जगह buying, B U I N G, buying food, clothes, education and entertainment. तो ये आपको अच्छी तरीके से लर्न कर लेना है। इंग्लिश का जो है ग्रामर पार्ट थर्टी मार्क्स का आपको बता दिया हूँ। पार्ट वन के रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के आंसर्स भी आप नोट डाउन कर सकते हैं यहाँ पे, one to five, six to nine, ten to twelve, ten two marks, two marks, two marks, ठीक है। What kind of king was Rudrayan Simha, ये भी आप देख लीजिए, टू मार्क्स के है। फिर उसके बाद जो है थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन बीट के आंसर्स भी है वहाँ पे, आपको बता देता हूँ, देखिए। उसके बाद part one B writing and writing and creative expression के जो इंपॉर्टेंट मैं आपको बोला हूँ वो भी यहाँ से आप लर्न कर सकते हैं वीडियो के जरिए। Why did Jean Valjean hesitate to steal weight steal the silver weight at first, answer है यहाँ पे। How did the proud man and the poor man treat the poet, ये भी लर्न कर सकते हैं आप। ट्वेंटी वाला क्वेश्चन बॉब के बीच में बॉब और उसका दोनों का जो है कन्वर्ज क्या है वो लिख कर सकते हैं आप। ट्वेंटी वन वाला कंप्यूटर्स के यूजेस, ट्वेंटी टू वाला बेगर्स के कैसा देना वो है, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर में से दो में से जो है ट्वेंटी थ्री वाला गुड मैनर्स के बारे में दिया गया है, वो भी आप यहाँ पे से लर्न कर सकते हैं। देखिए पूरा दिया गया है आंसर, ठीक है, ये पूरा आंसर दिया गया है। या फिर नेक्स्ट वाला भी आंसर दिया गया है यहाँ पे बी वाला। फिर ट्वेंटी फोर्थ वाला जो है the story of Jimmy and Bob के बारे में है, यहाँ पे पूरी स्टोरी दी गई, ये भी आप लर्न कर सकते हैं। अगर ये नहीं लिखना चाह रहे तो आप नीचे जो है कन्वर्जेशन दिया गया था वो भी आप लिख सकते हैं। बी बिट क्रिएटिव एक्सप्रेशन में कन्वर्जेशन है जीन वैलिजन और पुलिस का। कन्वर्जेशन किसको नहीं आता वो आप लोग देख सकते हैं, इसको कन्वर्जेशन बोलते हैं, डायलॉग राइटिंग बोलते हैं, दोनों के बीच में लिखना है आपको, ठीक है, ये आप कर सकते हैं टेन मार्क्स में। उसके बाद पार्ट सेकंड की बीट दी गई है, देखिए पार्ट सेकंड की वोकेबलरी और ग्रामर के यहाँ पे आंसर्स दिए गए हैं। ट्वेंटी सिक्स से थर्टी तक आंसर है, थर्टी वन से थर्टी फाइव के आंसर है, थर्टी सिक्स से फोर्टी थ्री के आंसर है, फोर्टी फोर के फोर्टी एट आंसर है, forty nine to fifty five last के आंसर है, ठीक है। तो ये मॉडल पेपर के क्वेश्चंस भी बता दिया हूँ और AXPLANATION भी कर दिया हूँ और आंसर्स भी बता दिया हूँ मैं आपको इंग्लिश के, ठीक है। इंग्लिश के जो है फिर से एक बार मॉडल पेपर देख लीजिए, रीडिंग वन है, कॉम्प्रिहेंशन है, फिर उसके बाद जो है फिर पैसेज राइटिंग है, ठीक है, ये पैसेज राइटिंग है, फिर उसके बाद पैसेज है और एक एक, फिर उसके बाद जो है टेंथ इलेवन ट्वेल्व जो है पैसेज का ही क्वेश्चन है दो। फिर उसके बाद थर्टीन से सेवनटीन पोएम दी गई है, सिंपैथी पोएम के क्वेश्चंस दिए गए आपको यहाँ पे, पूरी पोएम के thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen poem के क्वेश्चन है। फिर उसके बाद पार्ट वन भी फिफ्टी मार्क्स का दिया गया है, एटीन से ट्वेंटी टू तक जो है क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं। ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर में दो क्वेश्चन में से एक लिखना है टेन मार्क्स में। फिर ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव में दो दिए गए, दोनों में से एक लिखना है टेन मार्क्स में, ये भी क्वेश्चन है। फिर उसके बाद पार्ट सेकंड के जो है पूरे ऑब्जेक्टिव टाइप भी आपको बता दिया हूँ थर्टी मार्क्स के, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स से थर्टी ऑब्जेक्टिव है, thirty one thirty five thirty six forty three forty four से फोर्टी एट ऑब्जेक्टिव है ग्रामर पार्ट। फिर उसके बाद फोर्टी नाइन से फिफ्टी फाइव लास्ट जो है वो भी पूरा ऑब्जेक्टिव है, आंसर आप भी बता दिया हूँ। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर ज़रूर करिए, चैनल पर पहली बार विजिट किए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए, दुआओं में ज़रूर याद रखिए तमाम टॉस के टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स और इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो में इतना ही, अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिए मोहम्मद कामरान को। अल्लाह हाफिज़।